पारिजात का पेड़ को हर श्रृंगार का पेड़ भी कहा जाता है। इसमें बहुत ही सुंदर और सुगंधित फूल उगते हैं और ये पौधा जो होता है भारत में पूरी जगह पे उगता है। हम इसे संस्कृत में पारिजात या शेफालिका कहते हैं। हिंदी में इसका नाम हरसिंगार, पारिजात या परजा है। मराठी में इसे पारिजातक कहते हैं। बंगाली में शिफालिका शिउली कहते हैं और तेलुगु में पारिजात तमु कहते हैं इसको। तमिल में पवल मल्लिके कहते हैं और मलयालम में इसको पारिजात कोई के नाम से पुकारते हैं। उर्दू में ये गुलजाफरी के नाम से जाना जाता है और इंग्लिश में इसे हम नाइट जैस्मिन कहते हैं। पारिजात का यह अद्भुत फूल सिर्फ़ रात में ही खिलता है और सुबह सुबह होते ही मुरझा जाता है। ये फूल जिसके भी घर आँगन में खिलते हैं, वहाँ हमेशा शांति और समृद्धि का निवास होता है। हिंदू मान्यताओं में एक बेहद महत्वपूर्ण स्थान रखता है। हमारे शास्त्रों में इसे अत्यंत शुभ और पवित्र वृक्ष की श्रेणी में रखा गया है। पारिजात के फूल बहुत खूबसूरत तो होते ही हैं, साथ ही साथ औषधि के तौर पर भी इनका प्रयोग होता है। पारिजात के वृक्ष से संबंधित विभिन्न कथाएँ भी हमारे पौराणिक इतिहास का हिस्सा है। ईश्वर की आराधना में फूलों का विशेष स्थान रहता है दोस्तों। फूल पवित्र और शुद्धता के प्रतीक माने जाते हैं, इसीलिए देवताओं को ये खूब भाते हैं। इस खूबसूरत दुनिया में रंग बिरंगे अनेक फूल मौजूद हैं। जहाँ भी निगाह दौड़ाइए, फूल ही फूल आपको हर जगह पे विभिन्न प्रकार के और सुगंधित नज़र आएँगे, जिसमें से एक है पारिजात का फूल। पारिजात का फूल देखने में अलौकिक प्रतीत होता है, लेकिन इसके उद्रव से जुड़ी कहानियाँ इससे भी कहीं ज़्यादा अद्भुत हैं। पारिजात के वृक्ष की खास बात यह है कि जो भी इसे एक बार छू लेता है, उसकी थकान चंद मिनटों में ही गायब हो जाती है। उसका शरीर पुनः स्फूर्ति प्राप्त कर लेता है। हरिवंश पुराण के अनुसार स्वर्ग की अप्सरा उर्वशी पारिजात के वृक्ष को छूकर ही अपनी थकान को मिटाती थी। पारिजात के वृक्ष को देवीय कहा जाता है, जिसमें साल में बस एक ही महीने में फूल खिलते हैं। गंगा दशहरे के आसपास यह पेड़ फूल खिलाता है, लेकिन हैरानी की बात दोस्तों यह है कि जब पेड़ से फूल झरते हैं तो वो पेड़ के करीब नहीं, बहुत दूर जाकर गिरते हैं। पारिजात के फूलों का ये स्वभाव भगवान कृष्ण और रुक्मणी के प्रेम की कहानी और सत्यभामा की जलन से जुड़ा है। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार नारद ऋषि इंद्रलोक से इस वृक्ष के कुछ फूल लेकर कृष्ण के पास गए। कृष्ण ने ये फूल उनसे लेकर अपने निकट बैठी पत्नी रुक्मणी को दे दिए। इस घटना के बाद नारद कृष्ण की दूसरी पत्नी सत्यभामा के पास गए और उनसे कहा कि पारिजात के बेहद खूबसूरत फूल कृष्ण ने रुक्मणी को सौंप दिए और उनके लिए एक भी नहीं रखा।
ये बात सुनकर सत्यभामा ईर्ष्या से भर गई और कृष्ण से जिद करने लगी कि उसे पारिजात के दिव्य वृक्ष चाहिए। पारिजात का वृक्ष देवलोक में था, इसलिए कृष्ण ने उनसे कहा कि वे इंद्र से आग्रह करके वृक्ष उन्हें ला देंगे। पति पत्नी में झगड़ा लगातार नारद देवराज इंद्र के पास लगातार बढ़ता गया। तो नारद जी देव देवराज इंद्र के पास गए और उनसे कहा कि मृत्यु लोक में से इस वृक्ष को ले जाने का षड्यंत्र रचा जा रहा है, लेकिन यह वृक्ष स्वर्ग
की संपत्ति है और इसे यहीं रहना चाहिए।
ऐसा नारायण मुनि ने इंद्र भगवान से कहा और वो इतने में ही कृष्ण अपनी पत्नी सत्यभामा के साथ इंद्रलोक पहुँच गए। पहले तो इंद्र ने यह वृक्ष सौंपने से मना किया, लेकिन अतः उन्हें यह वृक्ष देना ही पड़ा। जब कृष्ण पारिजात का वृक्ष ले जा रहे थे तो देवराज इंद्र ने वृक्ष को ये श्राप दे दिया कि इस पेड़ के फूल दिन में नहीं खिलेंगे। सत्यभामा की जिद की वजह से कृष्ण पारिजात के पेड़ को धरती पर ले आए और ले आने के बाद उन्होंने किया और सत्यभामा की वाटिका में लगा दिया। लेकिन सत्यभामा को सबक सिखाने के लिए उन्होंने कुछ ऐसा किया कि वृक्ष लगा तो सत्यभामा की वाटिका में था, लेकिन इसके फूल रुक्मणी की वाटिका में गिरते थे। इस तरह सत्यभामा को वृक्ष तो मिला, लेकिन फूल रुक्मणी को ही प्राप्त होते थे। यही वजह है कि पारिजात के फूल अपने वृक्ष से बहुत दूर जाकर गिरते हैं। पारिजात के विषय में एक अन्य मान्यता पा, पारिजात नामक राजकुमारी से जुड़ी हुई है, जो सूर्यदेव से बहुत प्रेम करती थी। अतः प्रयास और तप के बावजूद जब सूर्यदेव ने पारिजात का प्रेम स्वीकार नहीं किया, तब क्रोध में आकर पारिजात ने आत्महत्या कर ली। जिस स्थान पर पारिजात की समाधि बनाई गई, उस पर यह वृक्ष उग गया और तब से इस वृक्ष का नाम परिजात पड़ गया। शायद यही कारण है कि रात के समय इस वृक्ष को देखने में ऐसा लगता है मानो ये रो रहा है और सूरज की रोशनी में खिलखिला उठता है। एक अन्य कथा के अनुसार अगर हम देखें तो अपने अज्ञातवास के दौरान पांडव अपनी माता कुंती के साथ कहीं जा रहे थे। उस समय उन्होंने सत्यभामा की वाटिका में ये वृक्ष देखा। कुंती ने अपने पुत्रों से इस वृक्ष को बिरोलिया में लगाने को कहा। तब से लेकर अब तक बाराबंकी का यह वृक्ष वहीं स्थित है। देश भर से लोग इस स्थान पर पूजा अर्चना कर अपनी मन्नत मांगने और थकान मिटाने जाते हैं। बाराबंकी स्थित पारिजात का पेड़ अपने आप में बहुत रोचक है। लगभग 50 फीट के तने व 45 फीट की ऊंचाई वाले इस वृक्ष की अधिकांश शाखाएँ मुड़कर धरती को छूती हैं। ये पेड़ वर्ष में बस जून माह में फूल देता है। अगर इस वृक्ष की उम्र की बात की जाए दोस्तों तो वैज्ञानिकों के अनुसार यह वृक्ष जो है एक हज़ार से पाँच हज़ार साल तक जीवित रह सकता है। इस प्रकार की दुनिया में सिर्फ़ पाँच प्रजातियाँ हैं जिन्हें एंडोसोनिया वर्ग में रखा जाता है। परिजात का पेड़ भी इन्हीं पाँच प्रजातियों में से टिजाहट प्रजाति के सदस्य हैं।
धन की देवी लक्ष्मी को भी पारिजात के फूल अति प्रिय हैं।
की पूजा में पारिजात के फूल ज़रूर अर्पण करने चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि पारिजात के वृक्ष को छूने मात्र से ही व्यक्ति की थकान मिट जाती है। हृदय रोग से पीड़ित व्यक्तियों का हर श्रृंगार का जो प्रयोग बेहद लाभकारी होता है। इसकी 15 से 20 फूलों को या इसके रस का सेवन करना हृदय रोग से बचाने का असरकारक उपाय है, लेकिन ये उपाय किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह पर ही दोस्तों लिया जाना चाहिए। इसके फूल, पत्ते और छाल का उपयोग औषधि के रूप में किया जाता है। वास्तुशास्त्र में ऐसा कहा जाता है कि जहाँ पर पारिजात का पौधा होता है, वहाँ नकारात्मक शक्तियों का वास नहीं होता है और ये हमेशा शांति और समृद्धि का, जिसके ये फूल जिसके घर भी आँगन में खिलते हैं, वहाँ हमेशा शांति और समृद्धि का निवास बना रहता है।
अब दोस्तों मैं पारिजात वृक्ष के महत्व के बारे में आपको बताऊँगी।
तो उत्तर प्रदेश में ये दुर्लभ प्रजाति के पारिजात के चार वृक्षों में से हजारों साल पुराने जो दो वृक्ष वन विभाग के पास है, वो इटावा के परिसर में है, जो पर्यटकों को देवता और राक्षसों के बीच हुए समुद्र मंथन के बारे में बताते हैं। कहते हैं कि पारिजात वृक्ष की उत्पत्ति समुद्र मंथन के दौरान हुई थी, जिसे इंद्र ने अपनी वाटिका में लगा दिया था। हिरणो हिरण्यवंश पुराण में इस फल और फूलों का विस्तार से वर्णन मिलता है। ऐसा कहा जाता है पौराणिक मान्यता के अनुसार कि पारिजात के वृक्ष को स्वर्ग से लेकर धरती पर लगाया गया था। नरकासुर के वध के बाद एक बार श्री कृष्ण स्वर्ग गए और वहां इंद्र ने उन्हें पारिजात का पुष्प भेज किया। वो पुष्प को लेकर श्री कृष्ण ने देवी रुक्मणी को दे दिया। देवी सत्यभामा को देवलोक से देव माता आदिति ने चिर यौवन का आशीर्वाद दिया था। तभी नारद जी आए और सत्यभामा को पारिजात पुष्प के बारे में बताया कि उस पौधे के प्रभाव से देवी रुक्मणी भी चिर यौवना हो गई है। ये जान सत्यभामा क्रोधित हो गई और श्री कृष्ण से पारिजात वृक्ष लेने की जिद करने लगी। पारिजात के फूलों को खा खासतौर पर लक्ष्मी पूजन के लिए दोस्तों इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन केवल उन्हीं फूलों को इस्तेमाल किया जाता है जो अपने आप पेड़ पर से टूटकर नीचे गिरे होते हैं। पारिजात के फूलों की सुगंध आपके जीवन से तनाव हटाकर खुशियां ही खुशियां भर सकने की ताकत रखती है। इसकी सुगंध आपके मस्तिष्क को शांत कर देती है। पारिजात का यह अद्भुत फूल सिर्फ रात में ही खिलता है।
माना जाता है कि किंतूर गाँव का नाम पांडवों की माता कुंती के नाम पर है। जब धृतराष्ट्र ने पांडु पुत्रों को अज्ञातवास दिया तो पांडवों ने अपनी माँ कुंती के साथ यहाँ के वन में निवास किया था। इसी अवधि में ग्राम किंतूर में कुंतेश्वर महादेव की स्थापना हुई। भगवान शिव की पूजा करने के लिए माता कुंती ने स्वर्ग से पारिजात पुष्प लाए जाने की इच्छा ज़ाहिर की। अपनी माता की इच्छा को पूरा करने के लिए अर्जुन ने स्वर्ग से इस वृक्ष को लेकर यहाँ स्थापित कर दिया।
योग विद्या में एक अद्भुत कहानी है। एक बार की बात है, एक आदमी घूमने निकला। घूमते घूमते बहुत दूर निकल गया था। संयोग से वो अनजाने में स्वर्ग पहुँच गया। उसे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा था कि वो स्वर्ग में आ गया है। लगातार चलते रहने के कारण दोस्तों वो बहुत थक गया था। उसने अपने चारों तरफ़ देखा और थोड़ी दूर पर ही उसे एक बहुत बड़ा हरा भरा एक पेड़ दिखाई दिया। उसने देखा कि वो उस पेड़ के नीचे काफ़ी मुलायम हरी भरी घास भी थी। तो वो थका तो था ही, वो जाकर उस पेड़ के नीचे जाके सो गया। कुछ घंटे सोने के बाद जब वो उठा तो उसे बड़ा आ, क्या बहुत ज़ोर से भूख भी लगने लगी थी। अब अब काश मेरे पास खाने पीने के लिए भी कुछ होता। और फिर उसने आ, सभी खाने की चीज़ों के बारे में सोचा जो उसको ज़रूर जो ज़रूरत थी। वो सोचते ही वो सारी चीज़ें उसके सामने आ गईं। कहते हैं ना, जब आदमी को तीव्र भूख लगती है तो वो प्रश्न नहीं पूछता, तो जैसे ही जो कुछ भी उसके सामने आता है वो उसे खाने के लिए तैयार हो जाता है। उसने ये भी नहीं सोचा कि ये खाना आया कहाँ से, बस जल्दी से उसने खा लिया। अच्छे से पेट भरने के बाद अब उसे बहुत ज़ोरों की प्यास लगी। उसने सोचा कि अब खाने के तो मेरा पेट भर गया है, क्यों ना मुझे कुछ पीने को मिल जाए। और उसने उन सारी चीज़ों के बारे में सोचा जो वो पीना चाहता था। फिर क्या था, वो पीने की सारी चीज़ें उसके सामने आ गई जो वो पीना चाहता था। उसने तो सारी चीज़ें पी ली, पेट भर के खाना खा लिया और प्यास बुझाने के बाद उसे ध्यान आया। अरे उसने सोचा ये मेरे आसपास ही क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, मेरे पास तो कोई भी नहीं है मेरे साथ। मैंने आराम से खाना भी खाया और खाने के बाद मैंने पानी मांगा तो मुझे पानी भी मिला, शराब भी मिली। मुझे लगता है कोई ज़रूर इस पेड़ पर पक्का भूत का साया है। और फिर क्या, ये सोचते ही पेड़ पे भूत आ गए। भूतों को देखते ही वो वहाँ से डर के मारे सोचने लगे, अब भूत आ गए, भूत आ गए, अब वो मुझे परेशान करेंगे। ऐसा सोचते ही भूतों ने उसे घेर लिया और उसे मारने लगे। वह आदमी दर्द से जोर जोर से चिल्लाने लगा और बोलता जा रहा था, अब तो ये मुझे मार ही डालेंगे। और फिर ऐसा बोलते ही भूतों ने उसे मार डाला। दोस्तों, अभी कुछ देर पहले ही की बात है कि उसने अपनी किस्मत पर इतना घमंड किया कि मतलब उसने ये सोचा कि मैं किस, कितना किस्मत वाला हूँ, समझ रहा था और पल भर में ही उसकी मृत्यु हो गई। ये कैसे हो सकता है, ऐसा कैसे हुआ, ये समझ में नहीं आ रहा है ना। दरअसल दरअसल वो एक कल्प वृक्ष के नीचे बैठा हुआ था। ऐसा कहा जाता है कि स्वर्ग में एक ऐसा वृक्ष है जिसके नीचे या उसकी छाया में जो कोई भी बैठता है, जो कुछ माँगता है वो तुरंत उसे प्राप्त हो जाती है। पुराणों के अनुसार समुद्र मंथन के समय रत्नों में से में से एक कल्प वृक्ष की भी उत्पत्ति हुई थी। इस कल्प वृक्ष को देवों ने रा, राजा इंद्र को सौंप दिया गया और इंद्र ने उसको स्थाप सुरकानंद वन हिमालय के उत्तर दिशा में लगा दिया था।
तो आज की जानकारी दोस्तों आपको कैसी लगी मेरी ये वीडियो जो कि मैंने पारिजात वृक्ष के ऊपर बनाई है। अगर दोस्तों आपको पसंद आए तो आप इसे अपने और फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। हम फिर जल्दी ही इसी तरह की नई वीडियो के साथ आपके सामने फिर उपस्थित होते हैं। तब तक के लिए have a nice day, good bye.